Media ने बताए अपने टॉप टू, प्रियंका को लगा बड़ा झटका। जी हाँ, क्या कुछ हुआ है, प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है कल बिग बॉस के घर में और उसके बाद मीडिया ने अपने टॉप टू बताए हैं कि किन्हें मीडिया टॉप टू में देखती है, नंबर वन पर किसे देखती है, नंबर टू पर किसे देखती है, ये बताया है मीडिया ने। लेकिन इसके बाद उड़ गए हैं प्रियंका के होश, प्रियंका को लग गया है बड़ा झटका और इस झटके की वजह है कि मीडिया ने प्रियंका को नंबर वन पर नहीं रखा है। तो किस नंबर पर प्रियंका को रखा है, टॉप टू में किस किस को शामिल किया है और क्या कुछ हुआ है प्रेस कॉन्फ्रेंस में, आपको बताऊंगी यहाँ टीवी धमाका की इस खास रिपोर्ट में। लेकिन उससे पहले अगर आपने नहीं किया है अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए ताकि ऐसी ही अपडेट्स आपसे बिल्कुल भी मिस ना हो। वेल दोस्तों, प्रियंका चहर चौधरी, शिव ठाकरे, एम सी स्टैन, अर्चना गौतम और शालीन भनोत बिग बॉस के टॉप फाइव में पहुंच चुके हैं। अब यहाँ पर जाहिर सी बात है, एक ही सवाल सबके मन में है कि कौन इस शो को जीतने वाला है, बिग बॉस सोलह की ट्रॉफी कौन अपने नाम करेगा। जहां शिव के भी बहुत सपोर्टर हैं तो वहीं प्रियंका का फैन बेस भी कम नहीं है, दोनों ही काफ़ी स्ट्रांग नज़र आ रहे हैं। ऐसे में मीडिया ने कल जब घर में तीखे सवाल पूछे कंटेस्टेंट से तो प्रियंका कहीं ना कहीं सकपकाती हुई नजर आई। शिव ठाकरे पर वैसे मीडिया का निशाना कम था, लेकिन प्रियंका के लिए मीडिया के पास एक से ज़्यादा एक तीखे सवाल थे जिनके जवाब प्रियंका नहीं दे पा रही थी। और इन सारे सवालों जवाबों के बाद मीडिया ने जब अपने टॉप टू बताए तो मीडिया ने प्रियंका को नंबर टू पर रखा और शिव को रखा है नंबर एक पर। यानी कि प्रियंका को बड़ा झटका लगा है क्योंकि जाहिर सी बात है प्रियंका खुद को नंबर वन पर ही कंसीडर कर रही होंगी। ऐसे में प्रियंका को ये झटका मीडिया ने दिया घर में जाकर कि मीडिया उनको नंबर वन पर नहीं बल्कि नंबर टू पर देखती है और शिव ठाकरे को नंबर वन पर देखती है। अब खैर ये तो प्रेस कॉन्फ्रेंस की बात हुई, मीडिया की बात हुई, लेकिन एक्चुअल में घर में क्या होने वाला है, यानी कि एक्चुअल में कौन नंबर वन पर रहेगा, कौन नंबर टू पर रहेगा, कौन जो है वो अभी टॉप फाइव से ही बाहर हो जाएगा, ये सब तो ऑडियंस के हाथ में है और ये धीरे धीरे कहीं ना कहीं पत्ते जो हैं वो खुलते हुए नज़र आएंगे क्योंकि फिनाले वीक चल रहा है। तो अब शो में क्या होना है इस बात के लिए ज़्यादा लंबा इंतज़ार नहीं रह गया है, जल्दी ही ट्रॉफी किसी एक के हाथ लग जाएगी। सभी अपने अपने पसंदीदा कंटेस्टेंट को जीतते हुए देखना चाहते हैं, लेकिन जाहिर सी बात है जीतेगा तो कोई एक ही, कौन जीतेगा देखते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।